Hello friends, welcome to just for study. दोस्तों, हिमाचल प्रदेश सेक्रेटरीट क्लर्क और बाकी जो भी एग्जाम होने हैं Himachal Pradesh staff selection commission के, जैसे कि जे ओ I T, जे ओ अकाउंट्स, उन सभी के लिए हमने जीके सीरीज स्टार्ट की है। आज जो है इस सीरीज का फोर्थ वीडियो है। अगर आपने प्रीवियस तीन वीडियोस नहीं देखे तो चैनल में जाके उन्हें जरूर देख ले। इस सीरीज में हम लगभग 1000 प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के डिफरेंट एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। साथ ही एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए हमने जो है Telegram group भी बनाया है, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में है, तो आप हमारा Telegram group भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज का हमारा पहला जो क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा, Nagru mountain peak is located in which district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किस जिले में नागरू पहाड़ी स्थित है? ऑप्शन है मंडी, कुल्लू, किन्नौर या लाहौल स्पीति। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए मंडी। नागरू पहाड़ी की बात करें तो ये जो है मंडी जिले में है। इसकी जो हाइट है वो है 4400 मीटर। ये जो है मंडी की सबसे ऊंची चोटी है। Rahla water spring is located in which district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किस जिले में राहला पानी का स्रोत स्थित है? राहला वाटर स्प्रिंग की बात करें तो ये है जिला कुल्लू में, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर रहेगा। Mukila glacier is located in which district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किस जिले में मुकिला हिमनद स्थित है? कहां पर है? लाहौल स्पीति जिले में, तो ऑप्शन ए सही आंसर है। Bhadal is a tributary of which river in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में भादल नदी जो है किसकी सहायक नदी है? भादल और तंतगिरी जो है मिलकर बनाती है रावी नदी, तो ऑप्शन ए जो है सही आंसर रहेगा। भादल नदी जो है कहां से निकलती है? बड़ा बंगाल एरिया से। Jahangir visited Kangra in which year? Jahangir ने कांगड़ा की मुलाकात कब की थी? जहांगीर जो है कांगड़ा कब आए थे? 1622 में, तो ऑप्शन बी सही आंसर रहेगा। The old name of Nalagarh was, Nalagarh का पुराना नाम क्या था? नालागढ़ की बात करें तो इसका पुराना नाम था हिंडूर, तो ऑप्शन ए हमारा सही रहेगा। Who was elected the chairman of the Territorial Council set up in 1956 in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में 1956 में गठित प्रादेशिक काउंसिल का सभापति जो है किसे चुना गया था? ठाकुर करम सिंह को, तो ऑप्शन सी सही आंसर है।
नेक्स्ट है, Mandi division in Himachal Pradesh comprises of how many districts? Himachal Pradesh में मंडी विभाग में कितने जिलों का बना हुआ है? हिमाचल प्रदेश में जो है तीन एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है। कौन कौन से? मंडी, शिमला और कांगड़ा। मंडी के अंडर जो है पाँच जिले आते हैं, शिमला के अंडर चार और कांगड़े के अंडर तीन। तो हमारा ऑप्शन सी फाइव जो है सही आंसर रहेगा। The first Lokayukta of Himachal Pradesh was, Himachal Pradesh के प्रथम लोक आयुक्त कौन थे? कौन थे? जस्टिस टीवीआर टालाचारी। ये जो है 1983 से 1988 तक जो है हिमाचल प्रदेश के लोकायुक्त रहे थे। Doctor Y S Parmar Kisan Swarozgar Yojana in Himachal Pradesh was introduced in which year? Himachal Pradesh में डॉक्टर वाई एस परमार किसान स्वरोजगार योजना जो है किस वर्ष दाखिल की गई थी? सही आंसर रहेगा option D 2014। Which of the following is known as mushroom city of India? कौन सा जो है भारत का मशरूम शहर से प्रसिद्ध है? शिमला, धर्मशाला, सुंदरनगर या सोलन? तो ऑप्शन डी सोलन को जो है मशरूम सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है। Himachal Pradesh has formulated hydro power policy in which year? Himachal Pradesh ने जल शक्ति नीति का गठन किस वर्ष किया था? 2002, 2003, 2004 या 2006? सही आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी 2006 सही रहेगा answer. Bhoti dialect is spoken in which district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किस जिले में भोटी भाषा बोली जाती है? सोलन, बिलासपुर, हमीरपुर या लाहौल स्पीति? लाहौल स्पीति ऑप्शन डी जो है सही आंसर है। Suhi folk song is sung in praise of which of the following in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में निम्न में से किसकी स्तुति के लिए सुही लोकगीत गाया जाता है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए रानी नैना देवी। रानी नैना देवी की बात करें तो ये जो है राजा साहिल वर्मन की पत्नी थी। इन्होंने जो है चंबा में पानी की व्यवस्था के लिए जो है बलिदान दिया था, तो इनकी याद में जो है सुही मेला लगता है और सुही फोक सॉन्ग गाया जाता है। तो ऑप्शन ए सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Babur was succeeded to the Mughal throne by. Babur के मुगल साम्राज्य का उत्तराधिकारी कौन था? कौन था? हुमायूं। बाबर की मृत्यु कब हुई थी? 1530 में। Who wrote Akbarnama? Akbarnama किसने लिखा? किसने लिखा था? अबुल फजल ने। तो ऑप्शन सी सही आंसर है। The Bhakti, the first Bhakti movement was organised by. प्रथम भक्ति आंदोलन आयोजित किया गया था। ऑप्शन बी रामानुजाचार्य जो है इसका सही आंसर है।
Which was not an important centre of the revolt of 1857? अठारह के विद्रोह का एक महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा नहीं था? लखनऊ, कानपुर, आगरा या झांसी? आगरा जो है इसका सही आंसर रहेगा। Who said truth is the ultimate reality and it is God? यह किसने कहा था कि सत्य एक परम वास्तविकता है तथा वह ईश्वर है? किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। तो ऑप्शन बी सही आंसर है। Which country has the longest written constitution? सबसे लंबा लिखित संविधान की बात करें तो किस देश का है? भारत का, option D. Article 14 of the Indian constitution guarantees Indian citizens. भारतीय संविधान का अनुच्छेद 14 जो है भारतीय नागरिकों को किसकी गारंटी देता है? Equality before law and equal protection of laws, यानी कि विधि के समक्ष समानता तथा विधि का समान संरक्षण। वाइस प्रेसिडेंट is, उपराष्ट्रपति होते हैं। उपराष्ट्रपति की बात करें तो वो जो है not a member of any house, किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर रहेगा। वाइस प्रेसिडेंट जो है राज्यसभा का एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है। By which bill government presents a proposal for annual revenue collection? किस विधेयक द्वारा सरकार वार्षिक राजस्व उगाही का प्रस्ताव प्रस्तुत करती है? Money bill, finance bill, ordinance या नन ऑफ these? सही आंसर रहेगा option B finance bill. Willy Willy is a, Willy Willy की बात करें तो ये क्या है? ये है एक ट्रॉपिकल साइक्लोन नियर ऑस्ट्रेलिया, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के समीप उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। Palk Strait connects India with, Palk Strait की बात करें तो भारत को किसे जोड़ती है ये? श्रीलंका से। तो ऑप्शन सी सही आंसर है। The eastern coastal plain is also named as, पूर्व तटीय मैदान इस नाम से भी जाने जाते हैं। सही आंसर की बात करें तो सही आंसर रहता है option C Coromandel coastal plains. Eastern coastal plain का साउथर्न पार्ट जाना जाता है कोरमंडल कोस्टल प्लेन के नाम से और नॉर्दर्न पार्ट जाना जाता है उत्कल प्लेन के नाम से। Indus valley originates from, Sindhu नदी का उद्गम स्थान है। सिंधु नदी की बात करें तो ये जो है तिब्बत से निकलती है, तो ये जो है कैलाश रेंज, इसका सही आंसर रहेगा option A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है the headquarters of RBI is at. RBI का मुख्यालय कहाँ स्थित है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो इसका मुख्यालय है मुंबई में। आरबीआई की स्थापना जो है कब हुई थी? 1935 में, 1 अप्रैल को। नेक्स्ट है taxation is a tool of, कराधान एक औजार है। किसका औजार है? वित्तीय नीति का, यानी कि फिस्कल पॉलिसी का। Typhoid is caused by, typhoid की बात करें किसके कारण होता है? बैक्टीरिया, वायरस, फंगस या प्रोटोजोआ। ये होता है साल्मोनेला टाइफी नामक बैक्टीरिया से, तो ऑप्शन ए सही आंसर रहेगा। Where are mesons found, meson कहाँ पाए जाते हैं? मेजोन्स की बात करें तो ये सब, सब एटॉमिक पार्टिकल्स है जो कि कॉस्मिक रेज में पाए जाते हैं, तो ऑप्शन ए सही आंसर रहेगा। Kidney stones are composed of, पथरी बनी होती है, पथरी बनी होती है कैल्शियम ऑक्सलेट से, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर रहेगा। Antonym of amenable is, amenable की बात करें तो इसका जो एंटोनिम रहेगा वो रहेगा स्टबबॉर्न। नेक्स्ट है one word substitution, a child of unusual और रिमार्केबल टैलेंट, इसके लिए वन वर्ड है prodigy, option D. Meaning of the idiom have a foot in the grave is, have a foot in the grave idiom का अर्थ रहता है टू क्लोज टू डेथ, यानी कि मृत्यु के नजदीक। पुरुषोत्तम में समास है, पुरुषोत्तम की बात करें तो इसमें जो है तत्पुरुष समास है, ऑप्शन सी। हाथ उठाना मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन ए आशा छोड़ देना। देवालय कौन सा शब्द है? रूढ़ी, यौगिक, योग रूढ़ी या इनमें से कोई नहीं। देवालय की बात करें तो एक यौगिक शब्द है, ऑप्शन बी। वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।